ये है गाय का गोवर और ये है गोवर से लकडी बनाने की मसीन और यहाँ गाय के गोवर से हवन की लकडियां बनाई जा रही है तो ये आप देखेंगे जो ये पतली-पतली गाय के गोवर से लकडियां बनाई जा रही है और इनको अभी एक स्थान पर सुखा दिया जाएगा शुखाने के बाद ये प्रॉपर जो हवन में गाय के सुद्ध गोवर से बनी हुई लकडी जो है इनका इस्तमाल हवन के लिए किया जा सकता है अब वैसे तो हवन के लिए हम आम जो है नॉर्मल लकडियों का इस्तमाल करते हैं लेकिन उससे पेड़ों को काटना पड़ता है और प्रयावरन को काफी उससे नुकसान होता है यह उसका एक अच्छा ऑल्टरनेट हमारे पास है जो की प्योर सुद्ध गाय के गोवर से बना ही लकडी है और इन लकडियों से हम अपना हवन कर सकते हैं जो की वातावरन को भी सुद्ध करेगा और साथ ही साथ हमारे जो पेड़ कटने से जो परयावरन है उसको भी हम इस से बचा सकते हैं तो यह जो मुहीम है यह जी एसदी और्गिनिक्स के द्वारा यहां गौ से वधाम हॉस्पीटल के प्रांगन में ही चलाई जा रही है जिस से जिसमें आप देखेंगे गाय के गोवर से बहुत सारे प्रोड़क्त यहां बनाए जाते हैं एक तरफ यहां प गोवर उसका पूरा एक सेट अप प्लांट जो है वहां लगा हुआ है जिसमें मसीन भी है खाद चान करके कट्टों में पैक करके जिससे हम लोगों तक पहुचाते हैं चाहे खाद की बात हो गोवर की बात हो और इधर आप देखेंगे तो जैविक खेती भी जो जी एसदी और्गनिक्स के द्वारा की जा रही है जिसमें केवल अपना जो वर्मी कंपोस्ट है गाय के गोवर से बनता है उसका इस्तमाल किया जाता है तो कोई भी जानकारी कैसी भी आपको प्राप्त करनी है और यदि आपको कोई भी हवन सामेग्री वर्मी कंपोस्ट कुछ भी कर सकते हैं और जैविक खेती से जुड़े हुए इस मुहीम में आप भी अपनी सहभागिता दे सकते हैं धन्यवाद साथियों